नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों अभी आपको पता है कि एमपी पुलिस की आपकी वैकेंसी है वो आज की है और एमपी पुलिस के लिए मोस्टली जो समय बचा हुआ है ना, आपके पास सिर्फ तीस दिन का समय बचा हुआ है, क्योंकि लगभग तीस दिन के बाद इसके पेपर होने वाले हैं। मैं आपको सारी चीजें डिटेल से बताने वाला हूं। तो अभी पास जो आपके पास समय है ना, जिसमें आपको तैयारी करनी है, वो है सिर्फ तीस दिन का। और जिसमें मैंने लिखा हुआ है कि पहली बार में एमपी पुलिस का एग्जाम कैसे निकाले। देखिए आप में से बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जो पहली बार एग्जाम दे रहे होंगे और जिन्होंने पहले एग्जाम दिया हुआ है उनके लिए तो एक बहुत फायदे की चीज है। तो यहां पर इस वीडियो में डिटेल से बताने वाला हूं कि किस तरीके से आने वाले अगर तीस दिन आप तैयारी करते हो तो एमपी पुलिस में सिलेक्शन ले सकते हो। देखिए एक बहुत ही बेहतरीन तरीका बताने वाला हूं ना, इसमें मैं कोई कोर्स की बात कर रहा हूं, ना किसी बुक्स के बारे में बात कर रहा हूं, ना कोई प्रमोशन कर रहा हूं। मैं सिर्फ आपको एक स्ट्रेटजी बता रहा हूं, एक स्टडी प्लान बता रहा हूं। अगर आप उसको फॉलो करते हो तो एमपी पुलिस का एग्जाम पास करने से आपको कोई भी नहीं रोक सकता। और पहली चीज जो स्टूडेंट के दिमाग में आती है, देखिए मध्य प्रदेश के अलावा जो स्टूडेंट है ना, जैसे हरियाणा से हो गए, बिहार से हो गए, राजस्थान से हो गए और कहीं से भी है, यूपी से हो गए, वो स्टूडेंट ये पूछना चाहते हैं क्या सर हम इस फॉर्म को भर सकते हैं? बिल्कुल आप इस फॉर्म को भर सकते हो, किसी भी स्टेट से आप बिलोंग करते हो इस फॉर्म को भर सकते हो। बस आपको यही है कि आपको जनरल कैटेगरी में काउंट किया जाएगा। और सबसे पहली बात तो यही है दोस्तों कि अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो आपको इसका फॉर्म जरूर भरना चाहिए। इसके पीछे का रीजन क्या है कि एक महीने बाद पेपर होगा तो आप अपनी तैयारी भी चेक कर पाओगे और आपके पास एक नई भर्ती होगी जिसमें आपका मौका मिल रहा है चेक करने का कि क्या मैं आने वाले जो भी आप पेपर की तैयारी कर रहे हो क्या उसमें पेपर को पास कर सकता हूं। चाहे आप दिल्ली पुलिस की तैयारी कर रहे हो, अदर स्टेट के हो, तो किसी भी और एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो आपके पास एक मौका होता है। क्यों है ये मौका, मैं आपको दिखाता हूं। सबसे पहले मोटिवेशन से इसकी शुरुआत कर लेते हैं ताकि जो स्टूडेंट एमपी पुलिस का फॉर्म भरने वाले हैं उनके अंदर एक एनर्जी आ जाए और तीस दिन तक इसी एनर्जी से वो पढ़ते रहें और अपना सिलेक्शन ले जाएं। क्या है कि जब हौसला बना लिया ऊंची उड़ान का, फिर देखना फिजूल है कद आसमान का। क्योंकि आपको पता है कि एक महीने की तैयारी में सिलेक्शन लेना बहुत ऊंची उड़ान भरने जैसा है। लेकिन अगर आप आपने सोच लिया कि मुझे ऊंची उड़ान भरनी है, फिर आपको कद नहीं देखना आसमान का, बस उड़ते जाओ और आपको नीचे भी नहीं देखना, ठीक है, कि क्या है, बस चलते जाना है आपको। क्योंकि क्या होता है कि ऊंचाई पे चले जाते हैं ना, नीचे देखते हैं तो फिर चक्कर आने लग जाते हैं। तो तीस दिन देखो ही मत नीचे, ऊपर ही चलना है क्योंकि हमें तैयारी करनी है। चलो थोड़ी चीजें बता देता हूं, वैसे तो सभी स्टूडेंट को पता होगा लेकिन जिनको नहीं पता है उनको भी पता चल जाएगा। तो सबसे पहली बात तो यह है कि भाई सात हजार प्लस वैकेंसी है, सात हजार प्लस वैकेंसी है, लड़के और लड़कियां दोनों के लिए हैं। इसमें लड़के भी फॉर्म भर सकते हैं और लड़कियां भी इस फॉर्म को भर सकती हैं, ठीक है। उसके बाद बात करें कब से फॉर्म है, तो छब्बीस जून से ये फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं। आप में से कुछ स्टूडेंट ने भर भी दिया होगा, जिन्होंने नहीं भरा भर देना। दस जुलाई इसकी लास्ट डेट होने वाली है। क्या है कि दस जुलाई है वो इसकी लास्ट डेट होने वाली है जब तक फॉर्म भरे जाएंगे। लेकिन आप पांच जुलाई से पहले पहले भर देना, क्योंकि बाद में सर्वर डाउन वगैरह प्रॉब्लम आने लग जाती है और आप नहीं भर पाते हो, क्योंकि पढ़ाई पे भी फोकस करना है। जितना जल्दी फॉर्म भरोगे उतनी जल्दी आप पढ़ाई पे ज्यादा फोकस कर पाओगे, ठीक है। तो ये चीज क्लियर होगी। इन्होंने एग्जाम डेट भी पहले ही बता दी है, क्या बारह अगस्त से आपके एग्जाम हो रहे हैं, दस जुलाई इसकी लास्ट डेट है, ठीक है। इसका लास्ट डेट का इंतजार करोगे तो फिर बहुत कम समय बच जाएगा, सिर्फ तीस दिन का समय भी आपको नहीं मिलेगा लास्ट डेट का देखोगे तो। अभी आपके पास तीस दिन का समय बचा हुआ है जिसमें आप अच्छे से पढ़ सकते हो, और बचे हुए कुछ दिन होंगे ना जो पांच सात दिन आपके पास और बच जाएंगे, जिसमें से आपको जो तीस दिन में आपने पढ़ा है उसका रिवीजन भी करना है, ठीक है। लेकिन पढ़ाई के लिए सिर्फ आपके पास तीस दिन है, जो एक्स्ट्रा समय बचा हुआ है वो सिर्फ आपके रिवीजन के लिए होगा जो तीस दिन में आपने पढ़ा है। बात समझ रहे हो ना? तो ये क्लियर होगी। और दो शिफ्ट में एग्जाम होने वाला है, एक सुबह के शिफ्ट में होगा, एक इवनिंग शिफ्ट में होने वाला है। दो शिफ्ट में आपके एग्जाम होंगे, बारह अगस्त को एग्जाम है। सारी चीज क्लियर होगी। किसी भी स्टेट से बिलोंग कर रहे हो, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, इस फॉर्म को सभी स्टूडेंट जरूर भरना है, इस बात को नोट कर लेना। आज देखिए सैलरी की बात कर लेते हैं, जिससे मोटिवेशन मिल जाता है। तो उन्नीस हजार पांच सौ से लेकर ये बासठ हजार रुपए तक आपकी सैलरी जाती है। और भाई यह सबसे बड़ी बात है, आपको एक सरकारी नौकरी मिल जाती है, सबसे बड़ी बात है, इससे बड़ी बात कोई नहीं है। आप सभी गांव से बिलोंग करते हो, आपको एक पता होगा कि सरकारी नौकरी का महत्व क्या होता है। और जो स्टूडेंट सोचते हैं सर जी क्या कर रखा हो तो भर सकते हैं, तो दसवीं पास, और अगर आप इस वीडियो को देख रहे हो तो आपने दसवीं पास कर रखी होगी तभी आप इस फॉर्म को भर सकते हो। अठारह प्लस जिसकी एज है वो इसको आसानी से भर सकता है, कुछ में छूटें दी गई है, तो लगभग तैंतीस साल तक के स्टूडेंट इस फॉर्म को भर सकते हैं, और जिनको थोड़ी एक्स्ट्रा छूट दी गई है वो अलग से है, ठीक है। तो अठारह से तैंतीस साल तक अगर आपकी एज है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हो, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। ये बात सभी स्टूडेंट को समझ में आ गई। अब चलते हैं सिलेबस के ऊपर में कि और उसके ऊपर आते हैं कि तीस दिन में तैयारी कैसे करें। तो दोस्तों अगर सिलेबस की बात करें तो आपने देखा होगा इसमें थोड़ा अलग तरीके से सिलेबस दिया हुआ है, लेकिन मैंने आपके लिए सिंप्लीफाई कर दिया है। एक सरल भाषा में मैं आपको बता देता हूं कि क्या सिलेबस आने वाला है, ठीक है, बिल्कुल ही सरल तरीके से। तो मैथ के जो क्वेश्चंस होने वाले हैं, पहला सब्जेक्ट होगा क्या आपका मैथ, और जिसके क्वेश्चंस होंगे वो होने वाले तीस से पैंतीस क्वेश्चंस आपको देखने के लिए मिलने वाले हैं।
दूसरा होने वाला है आपका रीजनिंग, और रीजनिंग के भी तीस से पैंतीस क्वेश्चंस होंगे। इसके कहने का मतलब क्या है मैं आपको समझा देता हूं, क्योंकि कोई कोई शिफ्ट ऐसी होगी जिसमें तीस क्वेश्चंस आएंगे, तो जिसमें मैथ के कम क्वेश्चंस आ रहे होंगे उसमें रीजनिंग के ज्यादा आ जाएंगे, और जिसमें रीजनिंग के ज्यादा आ रहे होंगे, ठीक है, सॉरी रीजनिंग के कम आ रहे होंगे उसमें मैथ के ज्यादा आ जाएंगे। तो Average तीस से पैंतीस के बीच में मैथ रहता है और Average तीस से पैंतीस के बीच में रीजनिंग रहती है। ये आपके क्वेश्चंस आने वाले हैं। और अगर बात करें दोनों को मिलाकर, तो दोनों को मिलाकर पैंसठ क्वेश्चंस आने वाले हैं। क्या आने वाले हैं? पैंसठ क्वेश्चंस। इस बात को समझ लेना, कितने क्वेश्चंस आने वाले हैं? पैंसठ क्वेश्चंस आपके आने वाले हैं, ठीक है। तो अदर स्टेट वाले देख लो कि पैंसठ क्वेश्चंस तो यहीं से आ रहे हैं, ठीक है। जिनको लगता है कि एमपी का है तो नहीं कर पाएंगे, पैंसठ क्वेश्चंस यहां से, ठीक है। और आपका टारगेट क्या होना चाहिए, अगर आप जनरल कैटेगरी से भी बिलोंग करते हो तो मैं आपको बता देता हूं, और अभी तो और भी कम कट ऑफ जाएगी, लेकिन मैं पिछली कट ऑफ के हिसाब से आपको बता रहा हूं। अस्सी का टारगेट अगर आप लेके चलते हो, अस्सी प्लस का टारगेट लेके चलते हो, तो आपको सिलेक्शन लेने से कोई नहीं रोक पाएगा। और ये वो तो उस समय जब आपको अच्छी खासा समय दिया गया था तब इतनी कट ऑफ गई थी, लेकिन अभी समय आपको पता है कि लगभग एक महीने का समय मिला है जिसमें स्टूडेंट सोचते ही रह जाते हैं कि अभी फॉर्म भर रहे हैं, ठीक है, अच्छे से तैयारी नहीं कर पाते। और बहुत सारे स्टूडेंट तो ये सोचते हैं कि इस दिन में नहीं हो पाएगा। भाई अगर आप पढ़ रहे हो, पिछले समय से पढ़ रहे हो या आप किस तरीके से पढ़ रहे हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। जो आने वाले तीस दिन क्या करने वाले हो उसके ऊपर डिपेंड करता है। मैं आपको बताता हूं आप कैसे पढ़ना है। उसके अलावा अगर जो तीसरा सब्जेक्ट है आपका वो है जीके आएगी, उसमें जीके जीएस आप पढ़ते रहते हो वही आएगी, जो सभी एग्जाम्स के लिए पढ़ते हो वो आएगी, साथ में करंट अफेयर वो भी होगी। लेकिन इसमें थोड़ी सी चीज क्या होने वाली है, वो होने वाली है एमपी की जीके यानी मध्य प्रदेश जीके। और भाई पैंसठ वहां से ले रहे हो, इसमें से पंद्रह भी ले लोगे ना, क्योंकि इसमें आपकी जीके जीएस है, करंट अफेयर है। मैं अदर स्टेट वालों को बता रहा हूं, एमपी वाले जो स्टूडेंट है उनके लिए तो क्या है, एमपी जीके तो उन्होंने पढ़ रखी होगी, रट रखी होगी अच्छे से, तो यहां से स्कोर करने से उनको कोई नहीं रोक सकता। लेकिन अदर स्टेट वालों का टारगेट क्या है कि मुझे एमपी जीके नहीं पढ़नी क्योंकि उनके कोई काम नहीं आएगी। तो आपके लिए क्या है कि पैंसठ वहां से लो, पूरे का टारगेट लेके चलो, पंद्रह यहां से लो, अस्सी के पास पहुंच जाओगे, ठीक है। और ये यहाँ पंद्रह नहीं, लगभग बीस से पच्चीस क्वेश्चंस आपके यहां से इनके आने वाले हैं जो मैंने आपको बताया है एक्स्ट्रा वाले, ठीक है। तो ये बात समझ गए। तो इस तरीके से आपको करना है। सौ क्वेश्चंस होने वाले हैं, सौ नंबर के होने वाले हैं, इस बात को नोट कर लेना। इसके अलावा सौ नंबर का फिजिकल होता है, फिजिकल के बारे में बाद में बात करेंगे क्योंकि अभी सिर्फ एग्जाम की बात करते हैं, क्योंकि फिजिकल के बारे में आपको पता होगा, नहीं पता तो चेक कर लेना।
ठीक है, अब बात करते हैं कि जो टारगेट तो रख दिया, इसको पूरा कैसे करेंगे। ठीक है, इसको पूरा कैसे करेंगे। देखिए सबसे पहले मैंने आपको ये बताया कि यहां से पैंसठ क्वेश्चन आ रहे हैं, पैंसठ क्वेश्चन आ रहे हैं, तो आपका फोकस होना चाहिए कि मुझे मैथ और रीजनिंग में कुछ भी नहीं छोड़ना है। क्या करना है? मैथ और रीजनिंग में कुछ भी नहीं छोड़ना है। तो इसके लिए क्या करना होगा, सबसे पहली चीज देखिए, आपको सबसे पहली चीज अवॉइड क्या करनी है वो मैं आपको बता देता हूं। अगर अस्सी प्लस का टारगेट लेके चलना है तो आपको लाइव क्लासेज क्या है अवॉइड करनी है, लाइव क्लास नहीं देखनी है किसी भी टीचर की। ठीक है, क्यों? क्योंकि लाइव क्लास में बहुत ज्यादा समय वेस्ट होता है, तो इसलिए लाइव क्लास नहीं देखनी। आपको सिर्फ क्या करना है, आपको जिस भी टॉपिक को पढ़ना है, जैसे मैथ की बात करें तो मैथ में मान लीजिए आपको क्या कर रहे हो, आप परसेंटेज का चैप्टर आपको पढ़ना है, परसेंटेज से आप शुरुआत कर रहे हो, तो आपको क्या करना है, एक घंटे पढ़ लेना है यूट्यूब पर, किसी से किसी भी टीचर से आप पढ़ सकते हो। ठीक है, एक घंटे आपने परसेंटेज, सिर्फ एक घंटे ही आपको पढ़ना है, एक घंटे आपने परसेंटेज पढ़ा, और वो भी ऐसी वीडियो जिसमें सभी टाइप के क्वेश्चंस करवा रखे हो आपको। ऐसे नहीं कि एक घंटे की क्लास में आपको एक ही टाइप करवाई गई हो, क्योंकि अगर आप ऐसे देखोगे तो भाई इसकी लगभग दस से पंद्रह टाइप होती है, तो आधा समय तो परसेंटेज परसेंटेज में ही निकल जाएगा आपका। तो आपको ऐसी वीडियो देखनी है जिसमें एक ही क्लास में आपको सभी टाइप करवा रखी हो। ठीक है, उसमें से एक घंटे आपको पढ़ना है, उसके अलावा दो घंटे आपको खुद मैथ की प्रैक्टिस करनी है। जो परसेंटेज चैप्टर आपने पढ़ा है उसकी, जो भी चैप्टर पढ़ रहे हो, मैंने परसेंटेज का एग्जाम्पल लिया है, एक घंटे यूट्यूब पर वीडियो देखी, उसके अलावा दो घंटे आपको प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस किससे करें? बुक से कर सकते हो, आपके पास कोई भी पी डी एफ अवेलेबल है उससे कर सकते हो, या जो भी आपके पास अवेलेबल है उससे आप कर सकते हो। आपको दो घंटे प्रैक्टिस खुद करनी है। कोई भी टीचर आपको बोल रहा है ना लाइव क्लास, इसका मतलब वो गलत बोल रहा है। और रियलिटी में कोई टीचर चाहता है कि आपका सिलेक्शन हो, वो आपको बोलेगा कि लाइव क्लास अवॉइड करिए क्योंकि उसमें टाइम वेस्ट ज्यादा होता है। और दूसरा रीजन, पहला रीजन तो ये हो गया क्योंकि जो एक घंटे की क्लास होगी ना लाइव को, अगर बिना लाइव आप पढ़ते हो, रिकॉर्डेड क्लास पढ़ते हो, तो आप आधे घंटे में उसको कवर कर लोगे। दूसरी चीज, लाइव क्लास में क्या हो रहा होता है कि तो टाइप वाइज पढ़ाया जाता है। जैसे मैंने आपको बताया कि परसेंटेज पढ़ रहे हो, उसको दस दिन निकल जाएंगे उसी में, ठीक है। या फिर आपको बहुत सारी मैराथन देखनी पड़ेगी, तीन चार पांच घंटे के आप मैराथन देखे जा रहे हो। फिर उसके बाद क्या होगा, खुद जब तक नहीं पढ़ोगे टीचर का पढ़ाया हुआ आपके काम नहीं आने वाला। तो बात समझ गए। उसी तरीके से आपको रीजनिंग का करना है। रीजनिंग का जो भी चैप्टर आपने उठाया, मान लेते हैं आपने क्लासिफिकेशन उठा लिया है चैप्टर, तो क्लासिफिकेशन एक घंटे आप यूट्यूब से पढ़ सकते हो, उसके अलावा एक घंटे ज्यादा नहीं तो एक घंटे तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको खुद प्रैक्टिस करनी पड़ेगी।
अब देखिए तीन घंटे यहां से हो गए, दो घंटे यहां से हो गए, पांच घंटे आपके हो चुके हैं मैथ और रीजनिंग के। इसके अलावा कम से कम तीन घंटे आपको ये सारी चीजें पढ़नी पड़ेगी, क्योंकि उसमें जीके जीएस भी पढ़ना है, उसमें करंट अफेयर भी आपको पढ़ना है, साइंस भी आपको उसमें पढ़ना है, और जो एमपी वाले स्टूडेंट है एमपी जीके भी पढ़ रहे होंगे, या जिनको एमपी जीके भी पढ़ना है तो वो भी एमपी जीके में भी आपको समय देना है। तो दो से तीन घंटे आपको इधर लगाने हैं, दो से तीन घंटे, ठीक है, दो से तीन घंटे। और जो स्टूडेंट एमपी जीके नहीं पढ़ना चाहते, अदर स्टेट वाले हैं, अपना समय मैथ और रीजनिंग में और लगा देना एक घंटा और। तो कम से कम मिनिमम आपको आठ घंटे पढ़ना है, आठ से दस घंटे आप पढ़ोगे। और जो स्टूडेंट जितना ज्यादा पढ़ेगा वो आपको पता है कि सिर्फ एक महीने की कड़ी मेहनत है, ठीक है। एमपी वाले स्टूडेंटों के लिए तो बड़ी उपलब्धि होगी कि भाई अपने ही स्टेट में आपको जॉब मिल रही है। तो एक घंटा और लगा देना, दस घंटे पढ़ रहे हो, ग्यारह घंटे पढ़ रहे हो, सिर्फ एक महीने ही पढ़ना है, ज्यादा नहीं पढ़ना, ठीक है। तो ये बात समझ में आ गई। अब जो स्टूडेंट चाहते हैं सर जी क्या आप हमें पढ़ाने वाले हो, तो दोस्तों अगर आपको मैं एक टारगेट दे रहा हूं, अगर आप इस वीडियो पे पांच हजार प्लस लाइक्स का टारगेट कंप्लीट कर देते हो, ठीक है, पांच हजार प्लस लाइक्स का टारगेट कंप्लीट कर देते हो तो मैं आपको पढ़ा दूंगा बिल्कुल, क्योंकि हम और एग्जाम्स की तैयारी करवा रहे हैं, लेकिन इसमें अगर आपका सपोर्ट दिखता है तो हम इसको आपको पढ़ा देंगे। लेकिन जिस भी स्टूडेंट को देखना चाहता है, देखिए मैथ की अगर आप हमारी डेमो क्लासेस देखना चाहते हो, बिल्कुल फ्री में मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है। जैसे मैंने प्रतिशत का बताया ना कि एक ही क्लास में सारी टाइप आपको पढ़नी है, बिल्कुल बेसिक से भी हो और सारी टाइप भी हो, उस वीडियो का लिंक मैंने डाल दिया है। Average आपको पढ़ना है उसका लिंक मैंने डाल दिया है। आपको Ratio & Proportion पढ़ना है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। तो इस तरीके से आप उन टॉपिक्स को पढ़ सकते हो। आपको कैसे लगते हैं वो अभी आप कमेंट करके बता सकते हो। सबसे पहली चीज और जो इंपॉर्टेंट बातें थी वो मैंने आपको बता दिया है, लाइव क्लास अवॉइड करनी है, क्योंकि देखिए लाइव क्लास में क्या होता है कि यूट्यूब पर जो भी टीचर्स पढ़ा रहे होते हैं वो लगभग सात से आठ घंटे आपकी लाइव क्लास करवा रहे होते हैं, और जिस स्टूडेंट ने सात से आठ घंटे फोन पे पढ़ लिया उसके बाद उसके पास और एनर्जी बिल्कुल भी नहीं बचती है कि जिससे वो और पढ़ सके, खुद प्रैक्टिस कर सके। तो इसलिए मैंने आपको बताया कि ज्यादा से ज्यादा आप तीन घंटे पढ़ सकते हो फोन से। तीन घंटे आपने फोन से पढ़ लिया, उसके बाद आपको सेल्फ स्टडी करनी है। और अगर आपको अस्सी प्लस स्कोर करना है या एमपी पुलिस में सिलेक्शन लेना है तो जो सबसे महत्वपूर्ण रोल होने वाला है वो होने वाला है किसका, वो होने वाला है आपकी सेल्फ स्टडी का, ठीक है। यानी आप जो खुद मेहनत करने वाले हो अपने हाथ से और अपने दिमाग से। टीचर का दिमाग और टीचर का हाथ आपके बहुत कम काम आएगा, काम आएगा लेकिन बहुत कम आएगा, क्योंकि ज्यादा दिन होते हैं ना तब टीचर की वैल्यू ज्यादा बढ़ जाती है।
ठीक है। लेकिन कम दिनों में एक स्टूडेंट की जो वैल्यू है वो ज्यादा बढ़ जाती है, स्टूडेंट को ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है, टीचर को कम मेहनत करनी पड़ती है, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट इस वीडियो को पसंद आया और वो चाहते हैं कि मैथ और रीजनिंग की मैं उनकी तैयारी करवाऊं, तो वीडियो को लाइक करके अपने टारगेट को पूरा कर देना। और जो भी स्टूडेंट चैनल पे नया है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिए हुए हैं आप वहां से पढ़ सकते हो। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए। All the best.